दोस्तों, आप सभी सुबह उठ के व्यायाम तो करते ही होंगे, तो इतना तो आपको पता ही होगा कि लोगों की सबसे पसंदीदा एक्सरसाइज है वो है दौड़ लगाना। दौड़ सभी उठ के लगाते हैं, परंतु सही तरीके से दौड़ कैसे लगाई जाए ये बहुत कम व्यक्तियों को पता होता है। आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं कि सही तरीके से दौड़ कैसे लगाई जाए और हम अपने स्टेप कैसे लंबे रख सकते हैं नेचुरल कंडीशन के अंदर, कुदरत के साथ मिलकर हम अपनी रेस को कैसे तेज़ बढ़ा सकते हैं, ये मैं बताऊंगा। और साथ में आपको लास्ट में बताने वाला हूं डाइट चार्ट प्लान। सबसे पहले हम जिक्र करते हैं एक महान वैज्ञानिक के बारे में जिनका नाम है न्यूटन। न्यूटन ने हमें पृथ्वी के गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में बताया। उनका एक बेहतरीन और पहला नियम आता है पृथ्वी का जड़त्व का नियम। जड़त्व का नियम क्या होता है? जड़त्व का नियम वो होता है कि पृथ्वी के ऊपर मौजूद वो सभी चीजें जिनको पृथ्वी अपनी तरफ खींच के रखती है। माना कि हमने किसी गेंद को आसमान की तरफ उछाला और वो कहाँ आएगी? वापस जमीन के ऊपर आएगी। वह है पृथ्वी का गुरुत्वाकर्षण और न्यूटन का पहला नियम जिसे बोलते हैं जड़त्व का नियम। अब हम देखेंगे कि हम कुदरत के साथ में कैसे दौड़ें। कुदरत के साथ में मैं आपको बताना चाहता हूं कि जो व्यक्ति कुदरत के खिलाफ में जाता है तो उससे नुकसान भुगतना पड़ता है। आप देखेंगे कि एक पहलवान जो एकदम शरीर से हष्ट-पुष्ट है, वह भी सर्दी के मौसम में अगर पतलून निकाल के घूमेगा तो निश्चित सी बात है कि उसे ठंड लगेगी। आप देखेंगे कि अगर चाहे कमजोर व्यक्ति भी अगर पतलून निकाल के घूमेगा तो भी ठंड लगेगी। ये सिंपल सी बात है। दूसरी बात मैं आपको देखना चा, दिखाना चाहता हूं कि आपको क्या करना है कि हम कुदरत के साथ में मिल के चलें। अब अपन देखते हैं कि अगर कोई आदमी पीछे गिर रहा है तो क्या होगे, उसके पैर हाथ पीछे जाएंगे। वही आदमी अगर आगे गिर रहा है तो क्या होगा, ये होगा। अगर कोई आदमी खड़ा है और आगे गिरा तो क्या होगा, सिर्फ ऐसे होता है। अब यहीं से दौड़ की शुरुआत होती है कि हम कैसे करें। एक आदमी जो दौड़ना शुरू कर रहा है, माना कि उसे पता नहीं, वो एकदम सीधा दौड़ रहा है, तो वो क्या करेगा, अपने पैर को उठा के यूं रखेगा और आगे रखेगा। यही हुआ। अब उसे इस मोमेंट के अंदर दो काम करने पड़े। पहला काम तो उसे क्या करना पड़ा कि वो अपनी पूरी बॉडी को आगे पैर रखा और पूरी बॉडी को उठा के लेके जाएगा आगे, और फिर पीछे वाले पैर को उठा के आगे रखा। दो एक्सरसाइज हुई, दो काम हुए इसके अंदर। दूसरा, अगर इसी काम को हम कुदरत के साथ में करेंगे, वो कैसे करेंगे? वो इस प्रकार से करेंगे कि अगर आदमी आगे गिर रहा है तो उसे पैर उठा के रखना है, फिर आगे गिर रहा है उठा के रखना है, फिर आगे गिर रहा है पैर उठा के रखना है। सिर्फ यही बात समझने वाली है। अब दोनों चीजों में आपको अंतर कैसे पता चलेगा? पहले वाली जो एक्सरसाइज मैंने आपको दिखाई, जो मोमेंट कर रहा था बंदा, उसे अपनी बॉडी वेट को उठा के भी ले जाना पड़ रहा था प्लस में उसे पैर को भी उठा के आगे ले जाना पड़ेगा। अगर वही व्यक्ति कुदरत के साथ में चले, कुदरत का फायदा उठाते हुए चले, तो क्या करेगा, वो अपनी बॉडी स्ट्रक्चर को इस प्रकार से बनाएगा कि वो आगे गिर रहा है, और आगे गिर रहा है तो उसे सिर्फ एक मोमेंट करना पड़ेगा कि पैर को उठा के आगे रखें, पैर को उठा के आगे रखें, सिर्फ इतना ही करना पड़ेगा। ये है कि आप कुदरत के साथ में अगर दौड़ना चाहते हैं, कुदरत के साथ में अपनी टाइमिंग मिलाना चाहते हैं और कुदरत के साथ में अपनी स्पीड को बढ़ाना चाहते हैं, तो आपको क्या करना चाहिए कि आप अपनी बॉडी वेट को जितना ज्यादा आगे रखेंगे, जितना ज्यादा इस एंगल में रखेंगे, ये एंगल देखें, ये रेस का एकदम परफेक्ट एंगल है, आप इस एंगल में रहें, ये एंगल एकदम परफेक्ट है। इस एंगल से अगर आप दौड़ेंगे तो मैं आपको दावा देता हूं कि आप अपने शरीर के अंदर मौजूद शक्ति का पूर्णतः इस्तेमाल कर रहे हैं। ये शरीर है, इसके अंदर पावर का एक सीमित भंडार होता है। हम उसी भंडार को अगर सही तरीके से कुदरत के साथ में चलते हुए इस्तेमाल करेंगे तो हम ज्यादा स्पीड में दौड़ पाएंगे। पहली बात मैंने आपको समझाई। अब मैं आपको दूसरी बात क्या समझाता हूं कि आपको पैर की ट्रेजेक्ट्री किस प्रकार से बनानी है। जब हम दौड़ते हैं तो लंबे स्टेप कैसे रखें। यह एक्सरसाइज जो मैं आपको टिप्स बता रहा हूं, इन्हें आप फॉलो करने के बाद में मैं आपको गारंटी देता हूं कि आप अपने स्टेप रखने में, आप अपनी स्पीड के अंदर एक ही दिन के अंदर डेढ़ गुना फायदा उठा सकते हैं। डेढ़ गुना स्पीड भी बढ़ सकती है और कम ताकत में आप तेज भी दौड़ सकते हैं। दूसरा, अब आपको मैं अपने पैर की ट्रेजेक्ट्री बताता हूं। ट्रेजेक्ट्री, जब हम दौड़ेंगे तो हमारा पैर पीछे वाला ही घूम के, जितना ज्यादा पीछे घूम के आएगा पैर, जितना पैर पीछे घूम के आएगा, आप देखेंगे जितना पैर पीछे घूम के आएगा उतना ही लंबा रखा जाएगा, जितना पैर पीछे घूम के आएगा उतना ही लंबा रखा जाएगा। ये आप देख सकते हैं किस प्रकार। आप अगर अपने पैर को पीछे घुमाएंगे, ज्यादा पीछे मोड़ेंगे और बॉडी वेट को आगे झुका के रखेंगे, तो आपको क्या होगा कि आप अपने स्टेप को आगे रखते हैं। ये नियम है, ये दौड़ने का सही तरीका है। अब आप देखिए, एक बंदा लगातार दौड़ रहा है तो उसे क्या करना चाहिए, बॉडी वेट को पूरा यूं है और साथ में ही पैर को आगे घुमाना। अब मैं आपको लंबे स्टेप रखने की तीन ऐसी एक्सरसाइज बताने वाला हूं जिन्हें करके आप अपने, अगर मान लो बाय the way किसी बच्चे की यहां से हिप टाइट, हिप जिन लोगों का टाइट भी हो जाता है तो वो अपने स्टेप को लंबा नहीं रख सकते, उनके लिए मैं आपको तीन ऐसी बेहतरीन एक्सरसाइज बताऊंगा जिसे आप डेली रोजाना अपने वर्कआउट रूटीन के अंदर शामिल करें और वो लगातार अगर इस एक्सरसाइज को शामिल करते हैं तो मैं उन्हें दावा करता हूं कि वो अपने एक या दो वीक के अंदर ही आप अपनी रेसिंग स्पीड के साथ में अपने स्टेप को डेढ़ गुना तक बढ़ा सकते हैं। मैं आपको गारंटी देता हूं। चलो हम देखते हैं कि वो स्टेप क्या क्या है। पहले आप अपने दोनों हाथों की इस प्रकार से उंगलियों को ये रखें जमीन में, ठीक है, और अपने पैर को यहां तक रखें। आप देखेंगे कि जो व्यक्ति अपने हाथ और पैर को इस प्रकार से बराबर रख लेता है वो अपनी हाइट के अनुसार अपनी हाइट के अनुसार उसके स्टेप ठीक है, ये देखने के लिए मिलता है। और आप अपने ऊपर की तरफ देखेंगे और अपने पैर को इस प्रकार से चेंज करेंगे, ठीक है, और ये एक्सरसाइज लगातार इस प्रकार से करेंगे आपको। और बीच में से आप देखेंगे पीछे वाला जो पैर है हमारा बॉडी वेट के अंदर पीछे का जो पैर है वो एकदम सीधा रहना चाहिए और आगे वाला घुटना फोल्ड होना चाहिए और बीच में से यूं देखना ऊपर आसमान की तरफ इस प्रकार से ऐसे, ठीक है। आप देखेंगे, देखो ये इस प्रकार से ये एक्सरसाइज जब आप करते हैं तो आपके इस हिस्से में जो टाइट है पहले से, जब जो बच्चा लगातार बचपन से नहीं दौड़ रहे हैं, जो लोग जिन्हें दौड़ने का ज्यादा अभ्यास नहीं है, उनके हिप यहां से टाइट हो जाते हैं और उनके स्टेप है वो दौड़ते वक्त लंबे नहीं रखे जाते। आप देखेंगे कि जो व्यक्ति, माना कि कोई आदमी एक फीट का स्टेप रख रहा है और वही आदमी अगर डेढ़ फुट का स्टेप रखेगा, ताकत उतनी ही लगेगी, ताकत उतनी ही लगेगी, परंतु उसकी दूरी ज्यादा तय होगी। इसलिए हमें स्टेप ज्यादा रखने की, लंबे रखने की, बड़े रखने की जरूरत होती है। अब दूसरी एक्सरसाइज मैं आपको दिखाता हूं। यही एक्सरसाइज जो हमने अंदर की तरफ से की थी, ये एक्सरसाइज हम बाहर की तरफ से करेंगे। इस बार हमें हथेली रखनी है, दोनों हाथों को इस प्रकार से बराबर रखें और कोहनी एकदम सीधी होनी चाहिए, ये बराबर एकदम बराबर आना चाहिए। आप अपन पैर को आगे भी निकाल सकते हैं। जो व्यक्ति अच्छे से एक्सरसाइज कर लेता है उसे क्या करना चाहिए, पैरों को और आगे निकाल सकते हैं, ये ये इस प्रकार से। इस प्रकार से ये एक्सरसाइज करने से हमारे बाहर की तरफ से जो नसें हैं शरीर की, वो बाहर की तरफ से खुल जाएंगी। अब तीसरी एक्सरसाइज जो हमारे हिप टाइट के अंदर दिक्कत दे रही थी वो अब है, दोनों हाथों को इस प्रकार से जमीन में रखें और पैरों को एकदम आसमान की तरफ देखेंगे यो, और कमर जो है हमारी वो पूरी बीच में से लचक नहीं होनी चाहिए, घुटने सीधे होने चाहिए और आसमान की तरफ इस प्रकार से देखें, वापिस फोल्ड, फिर वापिस ऐसे ही, फिर इसी प्रकार से, फिर इसी प्रकार।
ये है नंबर तीन एक्सरसाइज। आप इन तीनों एक्सरसाइजों को फॉलो कीजिए, जिसके बाद में मैं आपको गारंटी देता हूं कि आपके स्टेप पहले की बजाय लंबे रखे जाएंगे। रूटीन के अंदर इसको शामिल कीजिए। दोस्तों, डाइट के लिए मैं आपको एक अलग से वीडियो बना के दूंगा। नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपको प्रैक्टिस करने के बाद में किस चीज़ की ज़रूरत होती है, कौन से डाइट चार्ट प्लान की ज़रूरत होती है, जिसके बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में बताने वाला हूं। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत। ठीक है।